Hi everyone, welcome to math city, आज की इस वीजियो में हम बात करेंगे integration by substitution की trick number 2, यह बहुत ही time saving trick है यहाँ पे मैंने कुछ functions लिखे हैं और इनका integration आप even without using pen mentally बता सकते हो चलिए देखते हैं कैसे, जैसे कि यह question है, इसका integration है log 1 plus x square plus c इस function का integration है log mod of 10x plus c इसका integration है, देखिए कितना complicated function लग रहा है इसका मैं mentally integration बता सकती हो, इसका integration है log x की power 10 plus 10 to the power x plus c तो कैसे आप इतनी complicated दिखने वाले function को mentally integrate कर सकते हैं, चलिए देखते हैं अगर आप किसी भी integral में देखते हैं, कि जो हमारा integrand है, यानि कि यह जो part है वो एक special pattern में है, किस तरह का है, कि function नीचे है और उसका derivative numerator में है function नीचे है, यानि कि denominator में है और उसका derivative numerator में है अगर function इस तरह का है, तो इसका direct answer आप लिख सकते हो, log of this function यह इसकी trick है, चलिए इसे समझ लेते हैं, जैसे कि हमारा यह question, यहाँ में हम देख सकते हैं, कि 1 प्लस x square denominator में है, उसका derivative क्या होगा, 2x होगा, वो उपर है, तो इसका answer इस trick के हिजाब से क्या होगा, log 1 प्लस x square, इसमें mod लगाने के जो इतनी ही, क्योंकि नेगिटिव नहीं हो सकता, तो इसका integration यह हो जाएगा, इस question की बात करते हैं, यहाँ पे function नीचे है, 10x, 10x का derivative क्या होता है, से x square x होता है, तो वो उपर है, इसका integration direct क्या होगा, log mod of 10x plus c, इस trick के हिजाब से इसका direct answer होगा, चलिए यह समझते हैं, कि trick काम कैसे करते हैं, क्योंकि हम इसे रट के तो नहीं जा सकते हैं, तो चलिए इससे समझ लेते हैं, मैंने कहा कि direct answer आप लिख सकते हो, लेकिन यह answer कैसे आ रहा है, और procedure क्या है, अगर हम conceptual way से आगे बढ़ सकते हैं, तो यह जाएगा, तो अपने integral में हम अगर इसे रख दें, तो यह हो जाएगा, 10x को अप T आने थे, नीचे वाले तंप को अप T आने थे, और जो ऊपर है, वो DT मिल गया है, तो 1 upon T का integration क्या होता है, लोग T होता है, तो यह देखी, लोग T ही आ जाएगा, तो इस तरहां से इसका answer हो गया, log mod of 10x plus c, अगर आप trick को समझ चुके हो, तो आप मुझे इसका direct answer बताइए, pause the video and try to solve this integral, 3, 2, 1, तो hopefully आप इसका सही answer निकाल पाए होंगे, हमारा question क्या है, देखिए, अगर ध्यान से हम देखें कि जो denominator पर जो time है, वो है x की power 10 plus 10 की power x, अगर मैं इसे differentiate करूँ, तो x की power 10 plus 10 की power x का differentiation क्या आएगा, x की power 10 का 10x की power 9, और 10 की power x का derivative आएगा, a की power x का क्या होता है, a power x into log e base a होता है, तो log e base 10 आजाएगा, यानि कि ये कुछ और नहीं है, numerator में denominator का derivative present है, तो चुकि है हमारा integral भी, इस special pattern का है, तो इसका answer, hopefully अब बता पाए होंगे, इसका answer होगा, log of denominator, यानि कि log of x की power 10, प्लस 10 की power x, प्लस c, ये है इसका direct answer, hopefully ये trick आपको पसंद आई होगी हो, इसी तरह के tricks और techniques लेके हम लोग आते रहेंगे, thank you for watching.